Class ninth, आज हम अपना नेक्स्ट सेशन पढ़ेंगे, सेवन सेशन, जिसमें हम कम्युनिकेशन एंड नेटवर्किंग, जो बेसिक ऑफ इंटरनेट होता है वो आज हम पढ़ेंगे कि जो हमारा इंटरनेट है वो क्या होता है, उसके क्या-क्या यूजेस होते हैं, क्यों हम इंटरनेट यूज़ करते हैं, हम किस तरह से इंटरनेट को कनेक्ट कर सकते हैं और हमारे कितनी तरह के जो है वो इंटरनेट कनेक्शन हम ले सकते हैं, बैंडविड्थ क्या होती है और इंटरनेट ब्राउज़र क्या होते हैं। ठीक है, तो हम वन बाय वन ये सब चीज़ें पढ़ने वाले हैं इस सेशन में। तो सबसे पहले होता है कि इंटरनेट क्या होता है। इंटरनेट क्या होता है? इंटरनेट देखो, अब जैसे उस दिन मैंने आपसे बात की थी कि हमें अपने एक पर्टिकुलर जो लैब होता है उसमें हम कंप्यूटर्स का एक नेटवर्क बना सकते हैं जिसको हमने लैन बोला था। ठीक है, वो एक बिल्डिंग में भी हो जाता है, एक आपके कमरे के अंदर भी हो सकता है। ठीक है, तो एक लैब को दूसरी लैब से कनेक्ट किया था हमने। अब मैं थोड़ा सा ही बता रही हूँ, इसको डीपली नहीं जा रही हूँ मैं लैन में, बस एक सिंपल सा बता रही हूँ कि जैसे हमारे ITES लैब है उसको हमने आईसीटी लैब या ऑटोमोबाइल लैब के साथ अगर कनेक्ट किया है तो वो हमारा क्या बन गया था, जो एक विद इन अ बिल्डिंग था वो हमारा क्या बन गया था, लैन था, लोकल एरिया नेटवर्क था, तो वो एक नेटवर्क था ना। इसी तरह से जब हमारा स्कूल, पोर्टमोर स्कूल, हमारा और भी जो नियर बाय जितने भी गवर्नमेंट स्कूल्स हैं हमारे शिमला सिटी में, फिर उसके बाद फर्दर अगर मैं सिर्फ स्कूल्स का ही ले रही हूँ, ठीक है, और एक नेटवर्क ये हो गया, और अगर हमारे दूसरे जो हमारी सिटीज़ हैं पूरे हिमाचल प्रदेश में हमारी जितनी भी अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनके आगे ब्लॉक्स हैं, उन सब के जितने भी कंप्यूटर्स आपस में कनेक्ट हैं। इसी तरह से अब हमारे हिमाचल से बाहर चले जाओ, इंडिया के जितने भी स्टेट्स हैं उनके कंप्यूटर्स आपस में कनेक्ट हैं। अब इंडिया से बाहर चले जाओ, इंडिया से बाहर जितने भी हमारी कंट्रीज़ हैं उनके कंप्यूटर्स आपस में कनेक्ट हैं, और हमारे कंप्यूटर्स जब आपस में मिल कर के कनेक्ट होते हैं तो पूरी दुनिया के जितने भी नेटवर्क हैं, छोटे-छोटे नेटवर्क्स हैं, वो मिलकर के जब एक पूरा एक बड़ा नेटवर्क बनाते हैं उसको इंटरनेट बोलते हैं। ठीक है, तो आप समझ गए छोटे-छोटे कंप्यूटर नेटवर्क से मिलकर के हमारा एक बड़ा नेटवर्क बनता है, उसको हम इंटरनेट कहते हैं। तो सिंपल भाषा में अगर आपने बोलना है तो हम बोल सकते हैं कि ये कंप्यूटर्स का जाल है। ठीक है, छोटे-छोटे कंप्यूटर नेटवर्क्स मिल करके जब एक बड़ा नेटवर्क बनाते हैं उसको हम इंटरनेट बोलते हैं। तो internet is a huge network of computers around the world. पूरी दुनिया के कंप्यूटर्स जब आपस में कनेक्ट होकर एक नेटवर्क बनाते हैं उसको हम इंटरनेट बोलते हैं। ठीक है, तो इंटरनेट का यूज़ करके हम कोई भी इंफॉर्मेशन जो भी उसमें किसी ने स्टोर की होती है तो वो हम कहीं पर भी आ, किसी भी जैसे वर्ल्ड वाइड वेब मीन्स कि डब्ल्यू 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 पर जो एक वेब पेज की फॉर्म में आपकी किसी भी तरह का एक इंफॉर्मेशन जो है वो पड़ा होता है उसको हम कभी भी किसी भी टाइम रिट्रीव कर सकते हैं बाय यूजिंग द इंटरनेट. ठीक है, तो हम होता है ना, हमें कोई भी जानकारी लेनी है तो हम झट गूगल खोलते हैं और उसमें हम टाइप करते हैं कि हमें क्या चाहिए और बहुत सारी तरह तरह की इन्फॉर्मेशन सामने आ जाती है। तो जो हमें रिक्वायर्ड होती है, जिसकी हमें ज़रूरत होती है, वो इन्फॉर्मेशन हम फिर ले लेते हैं। ठीक है, तो इंटरनेट जो है वो सबसे बड़ा समुद्र है हम कह सकते हैं नॉलेज का। तो आजकल हमें किसी से भी एक दूसरे से कुछ भी चीज़ पूछने की ज़रूरत नहीं पड़ती है कि हर हर वक्त हम किसी भी टाइम इंटरनेट का यूज़ करके किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन जो है वो ले सकते हैं, ठीक है। और भी हम आगे पढ़ेंगे कि इंटरनेट का यूज़ आप लोग खुद भी कर रहे हो, बट हम एक पढ़ लेंगे कि डिटेल में कि हम क्या-क्या चीज़ें जो इंटरनेट का इस्तेमाल करके कर सकते हैं। तो you can do all this by connecting your computer to the internet. तो ये सारी इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज करना, कभी आप रिसीव करते हो इन्फॉर्मेशन, कभी आप यूट्यूब पे इन्फॉर्मेशन दे रहे होते हो, ठीक है, या किसी भी तरह की आप भी एक वेबसाइट बनाते हो जिसमें आप किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे अपनी इन्फॉर्मेशन दे रहे हो। तो ये जो एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन है ना, ये जो आप इलेक्ट्रॉनिकली कम्युनिकेट कर पा रहे हो एक दूसरे के साथ, जैसे आप व्हाट्सएप करते हो, फेसबुक के थ्रू अपने डेली जो आपकी न्यू न्यू एक्टिविटीज़ होती है उसको शेयर करते हो, यूट्यूब पे आप वीडियोस को देखते हो, चाहे वो लर्निंग वीडियोस हो, चाहे वो कुकिंग की रेसिपीज़ हो, तो तरह तरह की चीज़ें हम इंटरनेट पे करते हैं। चाहे हमने किसी को ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू पैसे देने हों, ठीक है, चाहे हमने कोई टिकट बुक करनी हो रेलवे की, बस की, फ़्लाइट की, किसी भी तरह की म्यूज़ियम की, आपने कोई मूवी देखनी है उसकी टिकट बुक करनी हो, तो बहुत ही with in fraction of seconds हमारा काम जो है घर बैठे बैठे ही ऑनलाइन जो है वो हम कर लेते हैं। ऑनलाइन का मतलब जब भी हम इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं हम बोलते हैं कि हम ऑनलाइन हैं। अगर हमारा इंटरनेट नहीं चल रहा है या हमने इंटरनेट का पैक नहीं ले रखा या इंटरनेट हमारे सिस्टम पे मोबाइल पे नहीं है तो हम ऑफलाइन कहलाते हैं, ठीक है। जब हमारे पास इंटरनेट होता है तो हम उसको ऑनलाइन बोलते हैं, ठीक है। तो if your computer is connected to the internet you say that your computer is online, and with the help of internet you can gather a lot of knowledge which is available on it. The knowledge समझ लो कि नॉलेज का एक समुद्र है। जैसे हम बोलें कि हमारे स्कूल में सपोज़ अगर हमें किसी भी चीज़ की जानकारी लेनी हो तो हम लाइब्रेरी में जाते हैं ना, तो लाइब्रेरी हमारी क्या हुई जिसमें पूरी की पूरी नॉलेज जो है वो स्टोर रहती है एक बिग लाइब्रेरी में, या फिर कह लो स्टोर हाउस में, उसको बोलते हैं हम world wide web, W W W, और सिंपली हम बोलते हैं वेब, ठीक है। तो इसी तरह से हमारा इंटरनेट भी क्या हुआ, it is the collection of different websites that you can view if you are connected to the internet. तो जब हम इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं तो हम अलग-अलग तरह की वेबसाइट्स देखते हैं जिससे हम अलग-अलग तरह की जानकारी ले सकते हैं। तो it is a collection of different websites that can view. अगर हम इंटरनेट से कनेक्ट हैं तो हम बहुत अलग-अलग तरह की वेबसाइट से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, हम यूट्यूब के माध्यम से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, और भी आपको बहुत बहुत ज़्यादा जो है अलग-अलग ऐप्स मिलेंगे जिसके थ्रू आप डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंफॉर्मेशन ले सकते हो, अलग-अलग टॉपिक्स पे इंफॉर्मेशन ले सकते हो। आपने वेदर फॉरकास्टिंग पे अभी वेदर रिपोर्ट देखनी है कि आज हमारा अगले एक, आज हमारा दिन में जो है वो किस तरह का वेदर रहेगा, या फिर अगले एक हफ्ते तक किस तरह का वेदर रहेगा। सपोज़ आप कहीं घूमने जा रहे हो, आपने देखना है कि मतलब अगर मैं इस सिटी में जा रहा हूँ तो एक हफ्ते तक किस तरह का मौसम वहाँ रहने वाला है, तो आप प्लानिंग कर सकते हो, अपने कपड़े उस हिसाब से ले जा सकते हो, है ना। तो ये बहुत तरह की आप इंफॉर्मेशन अलग-अलग तरह की हम इंटरनेट से ले सकते हैं।
आपने कोई चीज़ परचेज़ करनी है, ऑनलाइन शॉपिंग आप कर सकते हो, कोई चीज़ बेचनी है तो आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो। मीन्स आप कोई चीज़ ख़रीदना चाहते हो, बेचना चाहते हो तो वो ऑनलाइन कर सकते हो, इंटरनेट के माध्यम से कर सकते हो। मूवी देख सकते हो, बुक्स रीड कर सकते हो, आप नई नई स्किल्स लर्न कर सकते हो, सीख सकते हो, अपने आप को एजुकेट कर सकते हो, ठीक है। बहुत इन्फॉर्मेशन मिलती है इंटरनेट पे। अगर आप किसी भी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे सर्च करोगे तो इतनी ढेर सारी आपके पास इन्फॉर्मेशन की वेबसाइट्स आ जाएंगी, ढेर सारी वीडियोस आ जाएंगी जिसके थ्रू आप काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हो। तो आजकल आप लोग अगर आप इंटरनेट का यूज़ करें तो आपको ट्यूशन्स लेने की भी ज़रूरत नहीं है। आप लोग के पास ढेर सारी इतनी सारी यूट्यूब की वीडियोस मिल जाएंगी एक पर्टिकुलर टॉपिक पे ही। आप लोग आज देखना, अगर आपने किसी भी चीज़ का अगर आपको समझ नहीं आ रहा है, चाहे साइंस का हो, चाहे मैथ्स का हो, सोशल साइंस का हो, किसी भी सब्जेक्ट का अगर आपको कोई भी टॉपिक अगर आपको नहीं समझ आ रहा है तो आप यूट्यूब पर जा कर के सर्च करो या गूगल पे ही सर्च कर लेना, तो यूट्यूब के वीडियोस भी सामने आप गूगल दिखा देता है। नहीं तो आप यूट्यूब पे जाना और वहाँ पर उस टॉपिक को टाइप करना और सर्च पे क्लिक करना, तो आप देखो कि इतनी सारी वीडियोस आपके सामने आ जाएंगी उस पर्टिकुलर छोटे से टॉपिक के ऊपर ही। तो आप अलग अलग यूट्यूब्स का यूज़ करके, वीडियोस का यूज़ करके आप बहुत अच्छे से डीपली उस पर्टिकुलर टॉपिक पे जो है वो नॉलेज ले पाएंगे, ठीक है। और अगर आपने देखना है कि फर्दर स्टडीज़ के लिए आपने कौन से स्कूल आपके पास हैं या कौन से डिफरेंट कॉलेजेस बेस्ट कॉलेजेस हैं तो आप फाइंड कर सकते हो, ठीक है। आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो, कहाँ कहाँ वैकेंसी है वो ढूंढ सकते हो, रिज्यूमे आप जो है ऑनलाइन सेंड कर सकते हो, आपको जाने की ज़रूरत नहीं, ऑनलाइन फ़ीस कर सकते हो जैसे आजकल हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। ऑनलाइन फॉर्म भरते हैं हम, ऑनलाइन टेस्ट देते हैं, तो कई तरह की चीज़ें हैं। मीन्स आजकल हम अभी ना इंटरनेट के बिना अपनी लाइफ को भी इमेजिन नहीं कर सकते हैं, तो हम इतने डिपेंड हो चुके हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा वर्सेटाइल है ये, बहुत ज़्यादा हर एक काम जो है बहुत ही जल्दी और एफिशिएंटली हो जाता है। तो हम इंटरनेट का बिना यूज़ किए अपनी लाइफ को इमेजिन ही नहीं कर सकते हैं आजकल, ठीक है। तो हम काफ़ी सारे जो है इंटरनेट का यूज़ करते हैं अपनी डेली रूटीन की एक्टिविटीज़ को पूरा करने के लिए। तो यहाँ पे कोई लिमिट ही नहीं है कि हम क्या क्या कर सकते हैं ऑनलाइन, बट इसमें कुछ यूजेस दिए हैं जो मैं आपको पढ़ दे पढ़ के बता देती हूँ कि किस तरह के कॉमन यूजेस हैं जो हम इंटरनेट से करते हैं, क्या क्या हम चीज़ें हैं इंटरनेट के माध्यम से करते हैं। सबसे पहले बताया है यहाँ पर गूगल। गूगल जैसे मैंने भी बात की, सर्च इंजन बोलते हैं गूगल को। अगर आपने कोई भी इंफॉर्मेशन लेनी है, कोई भी लेटेस्ट इंफॉर्मेशन लेनी है, किसी भी बारे में जो अपडेट लेना है वो आप गूगल पे जा कर के ले सकते हो। बस आपको लिखना होता है कि किस पे आपको जानकारी लेनी है। तो गूगल पे गए और वहाँ पर आपने जो भी जानकारी लेनी है वो आप टाइप कर देंगे और एंटर करेंगे या फिर सर्च जो एक आइकन रहता है उस पर क्लिक कर देंगे तो आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, चाहे अर्थक्वेक से रिलेटेड है, क्रिकेट मैच से रिलेटेड है, इलेक्शन की डिटेल्स हैं या लेटेस्ट कोई भी अपडेट है आपने जो देखना है वो आप गूगल से देख सकते हैं। कोई भी इन्फॉर्मेशन लेनी है देख सकते हैं। इवन आपकी कोई डेक्लेमेशन होती है तो आप देखो आते हो ना लैब में, और कोई लाइब्रेरी जाने की बजाय आप लैब में आते हो अब, और विद इन सेकेंड्स जो है आप वो इन्फॉर्मेशन आप लेकर के चले जाते हो। तो कई तरह की एक्टिविटीज़ जो है इन्फॉर्मेशन हम गूगल पे सर्च करके ले सकते हैं। नेक्स्ट एंटरटेनमेंट के लिए आप लोग इंटरनेट का यूज़ करते हो, आप म्यूज़िक सुन सकते हो किसी भी तरह का, पुराना नया, है ना। आप गेम्स खेल सकते हो, इवन ऑनलाइन गेम्स चलती हैं, आप अलग अलग जो है वो बैठे होते हो अलग अलग जगह पे, अलग अलग सिटीज़ पे, अलग अलग इवन कंट्रीज़ में भी, तो फिर भी आप इकट्ठा खेल सकते हो ऑनलाइन, ठीक है। तो ऑनलाइन गेम्स खेल सकते हो, मूवीज़ देख सकते हो, पिक्चर्स को आपस में शेयर करते हो, करते हो कि नहीं करते हो, फेसबुक पे, ट्विटर पे, सॉरी ट्विटर पे तो हम अपना जो हमारे पॉइंट ऑफ व्यू होता है उसको हम शेयर करते हैं, किसी भी एक जो जर्नल, एक सोशल जो आजकल चल रहा होता है, किसी भी चीज़ के ऊपर हम जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं, वहाँ पर अपना व्यू देते हैं। बट मैं बात कर रही थी पिक्चर्स शेयर करने की, तो आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हो, है ना। फिर आता है आपका ईमेल एंड चैटिंग। ईमेल आप एक दूसरे के को ऑफिशियली भी और वैसे भी हम कोई भी अटैचमेंट भेजनी है, कोई फाइल भेजनी है तो इजीली हम भेज सकते हैं। कोई मैसेज जाना है आपका ऑफिशियली तो ईमेल के थ्रू हम रिटर्न में भेज देते हैं। तो हम अपने मैसेजेस के साथ जो ऑनलाइन है वो एक व्हाट्सएप हो गया, वी चैट हो गया, मीन्स कई तरह के सोशल ऐप्स हैं जिसके थ्रू हम चैटिंग करते हैं। मेल के बाद जो आता है वो चैटिंग कर सकते हैं, ठीक है। हम जीमेल एंड आउटलुक का यूज़ करते हैं ईमेल के लिए, याहू का यूज़ करते हैं मे-, मेल्स को रिसीव एंड सेंड करने के लिए, ठीक है। तो जब आप लोग आओगे ना अब लॉकडाउन के बाद, तो हम लोग ईमेल आईडीज़ बनाएंगे जिसके थ्रू आप देखोगे कि मेल कैसे हम सेंड करते हैं और कैसे इनबॉक्स में फिर हमें वो रिसीव होती है। तो ये सब चीज़ें प्रैक्टिकली हैं, वो हम करेंगे। बट आपको अभी जो सीखना है वो यूजेस ऑफ इंटरनेट सीखना है, जिसमें मैंने आपको गूगल बता दिया सर्च इंफॉर्मेशन के लिए, सर्च इंजन भी बोलते हैं, एंटरटेनमेंट के लिए हम यूज़ करते हैं। फिर ईमेल के माध्यम से अब हम कोई भी इंफॉर्मेशन जो है वो एक्सचेंज कर सकते हैं आपस में। कोई भी डॉक्यूमेंट भेजना है मुझे, कोई रिज्यूमे भेजना है जो मैंने बना के रखा है, तो मैं फटाफट से उस फाइल को अटैच करके ईमेल के थ्रू आप तक पहुंचा सकती हूँ, ठीक है। या अगर अम, कोई भी इस तरह की लेटर है ऑफिशियल तो वो मैं आपको सेंड कर सकती हूँ। तो हम चैटिंग भी करते हैं, व्हाट्सएप जो है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, तो व्हाट्सएप मेरे मुंह पे एकदम से आता है क्योंकि मैं भी यूज़ करती हूँ, ठीक है। तो ईमेल एंड चैटिंग हो गया। उसके बाद है सोशल नेटवर्किंग। और व्हाट्सएप में इसलिए भी बोलूँ क्योंकि हम लोग हर रोज़ जो ऑनलाइन क्लासेस ले रहे हैं वो आप आपको पता है हम व्हाट्सएप पे ही ले रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट है सोशल नेटवर्किंग। सोशल नेटवर्किंग्स में बहुत सारी ऐप्स हैं जिसके थ्रू आप अपने इंटरेस्ट और अपनी नॉलेज और अपनी स्टोरीज़ जो है वो फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ जो है वो शेयर कर सकते हैं, जैसे फेसबुक एंड ट्विटर है, इंस्टाग्राम है। उसके बाद आता है शॉपिंग, ऑनलाइन शॉपिंग। जैसे मैंने पहले बोला, आप किसी भी तरह की कपड़े हैं, जूते हैं, आपके तरह तरह की आ, कई तरह के जो कोई भी प्रोडक्ट, इवन आप लोग के राशन पानी का जो सामान होता है वो भी हम ऑनलाइन शॉप कर सकते हैं, ठीक है। तो किसी भी तरह के आपके इयररिंग्स हैं, आपकी ग्रोसरीज़ का जैसे मैंने बताया सामान है, आपकी बुक्स हैं, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स हैं जैसे इवन लैपटॉप वगैरह, मोबाइल्स वगैरह आप लोग ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। इसी तरह से आप बेच भी सकते हो। और उसमें जो ऑनलाइन हम शॉपिंग करते हैं ना, तो वो हम कैश ऑन डिलीवरी भी कर सकते हैं। कई जो है वेबसाइट्स प्रोवाइड करती हैं कि अगर आपको प्रोडक्ट आपको मिल जाए तभी आप उसमें पेमेंट करना, बट कई बारी कैश ऑन डिलीवरी नहीं होता है तो हमें अपने क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के थ्रू जो है हमें पेमेंट करनी पड़ती है। तो वो हम ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हैं, तो हमें कहीं पे भी जाने की ज़रूरत नहीं है और अपनी जो लोकल मार्केट है वहाँ पे हमें इतनी वैरायटी भी नहीं मिलती है। तो ऑनलाइन शॉपिंग करके हमें बहुत सारी वैरायटी भी मिलती है एक ही चीज़ की, साथ के साथ हमारा टाइम भी बचत होता है और टाइम की बचत होती है और साथ के साथ हमारे जो आने जाने का जो खर्चा होता है वो भी बच जाता है, ठीक है। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हम शॉपिंग के से जो है ख़रीद सकते हैं और बेच भी सकते हैं। फिर ऑनलाइन बुकिंग, जैसे मैंने बोला कई तरह की हम जो है टिकट्स जो है ऑनलाइन बुक कर सकते हैं, चाहे मूवी की टिकट्स हो, होटल्स की हो, बस ट्रेन प्लेन की हो, ठीक है। तो ऑनलाइन हम सारा काम अपना इजीली कर सकते हैं। तो पेमेंट भी वही अपना डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के थ्रू हम कर सकते हैं। ऑनलाइन बैंकिंग का यूज़ कर सकते हैं। ऑनलाइन बैंकिंग क्या है? ऑनलाइन बैंकिंग में ना जैसे हम लोग अपने हमारे बैंक कौन से बैंक अकाउंट हमारे कौन से बैंक में हमारा अकाउंट है उसकी हम पर्टिकुलर एक ऐप होती है उसको हम इंस्टॉल एंड एक्टिव कर सकते हैं। तो उसके थ्रू हम किसी भी तरह की कोई भी पेमेंट है वो कर सकते हैं। आपको पता है ऑनलाइन बैंकिंग के कई सारी ऐप्स हैं, जैसे कि गूगल पे है, आपका भीम ऐप है या आपका फ़ोन पे है। तो इन ऐप्स के थ्रू ना आप लोग क्या कर सकते हो, किसी भी तरह की आपने पेमेंट करनी है, किसी के बैंक में आपने मनी ट्रांसफ़र करनी है तो बहुत ही जल्दी मीन्स फ्रैक्शन ऑफ सेकंड्स वो काम हो जाता है। मुझे कोई इलेक्ट्रिसिटी का बिल जमा कराना है, कोई अपने मोबाइल का रिचार्ज करवाना है, तो अपने इवन अपने टीवी का रिचार्ज कराना है, तो बहुत जल्दी में ये सब चीज़ें हम लोग कर सकते हैं ऑनलाइन बैंकिंग की ऐप्स के थ्रू, ठीक है। किसी को मुझे अगर मनी ट्रांसफ़र करनी है तो पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं हम easily from one bank to another, तो बहुत ईजीली हो जाता है पैसे ट्रांसफ़र करना ऑनलाइन बैंकिंग के थ्रू। फिर आता है online learning. Online learning means जैसे मैंने आपको पहले बता बताया कि अब आप लोग को ट्यूशन्स लेने की भी ज़रूरत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सब कुछ आप लोग का अगर आपके पास मोबाइल आपको प्रोवाइड हो रहा है, चाहे थोड़े टाइम के लिए हो रहा है, उसमें इंटरनेट है, ठीक है, तो आप लोग उसका पॉजिटिव वे में फ़ायदा उठाओ, ना कि उसको हर कुछ उसको देखने में। बट आप मोबाइल का, क्योंकि जो टेक्नोलॉजी है ना वो हम दोनों तरह से यूज़ कर सकते हैं, बेनिफिशली भी और मतलब पॉजिटिवली भी और नेगेटिवली भी। तो वो हमें देखना है, हमें डिसाइड करना है कि हमें किस तरह से जो है वो चीज़ों को लेना है, अपनी लाइफ किस तरह से हमें किस तरफ को ले जानी है, ठीक है। तो अगर आपके पास इंटरनेट है तो उसका सही इस्तेमाल करो, आप उसमें अच्छी अच्छी यूट्यूब वीडियोस देखो जो आपकी अपनी पढ़ाई से रिलेटेड है। जैसे मैंने अभी आपको बताया ऑनलाइन लर्निंग, आप किसी भी टॉपिक को अगर सर्च करोगे चाहे गूगल पे जाके चाहे यूट्यूब पे जाकर, तो बहुत ईजीली ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर वहाँ पर अवेलेबल होंगी और आप बहुत ज़्यादा जो है ईजीली अपने टॉपिक को डीपली पढ़ सकते हो, ठीक है। तो ये तो ये तो था हमारा यूजेस ऑफ इंटरनेट, ठीक है। तो अभी मैं इतना ही आपको पढ़ा रही हूँ ताकि आप अच्छे से इसको समझ सको हर एक चीज़ को। तो आज के लिए इतना ही। आप लोगों ने जो क्वेश्चंस करने हैं वो मैं बता देती हूँ आपको कौन से करने हैं। सबसे पहले हम देखते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है to connect to internet the computer has to be connected to the, इसमें आंसर आएगा आपका सी, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, क्योंकि अगर आपको इंटरनेट से कनेक्ट होना है तो कंप्यूटर को आपको पहले आईएसपी के साथ जो है मतलब उससे कनेक्शन लेना पड़ेगा, ठीक है। तो इसका सी आंसर आएगा इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। सेकंड है व्हाट इज़ इंटरनेट, इसमें जो आपको मैंने अभी बताया कि it is the collection of computer networks. जब कंप्यूटर नेटवर्क्स का पूरा एक कलेक्शन हो जाएगा उसको हम बोलते हैं इंटरनेट। तो इसका आंसर क्या आएगा आपका, बी आएगा। तीसरा आपने जो शॉर्ट आंसर में करना है, जो एक क्वेश्चन वो करना है write a short note on the uses of internet, क्योंकि जो बाकी का क्वेश्चन यहाँ पर जो है वो हम कल करेंगे, आज आपने करना है ये जो क्वेश्चन है write a short note on uses of internet. But इसमें आपने साथ में ये भी लिख लेना what is internet, what are its uses, इस तरह से बनाना है, what is internet and what are its uses. तो आप इंटरनेट की फुल फॉर्म सॉरी डेफिनेशन जो है वो यहाँ से भी लिख सकते हैं, या फिर मैं आपको लिखा देती हूँ। वैसे तो आप यहाँ से भी लिख सकते हो जो यहाँ स्टार्टिंग में दे रखी है आपको, the internet is a huge network of computers around the world, ठीक है। Using the internet you can get any information that is stored in web page on the world wide web, ठीक है। या फिर आप ये भी लिख सकते हो the internet is the network of computer networks world wide, ठीक है। The internet is the network of computer networks world wide. तो एक छोटी सी लाइन है पर इसमें बहुत बड़ा मीनिंग है कि कंप्यूटर जो है वो कंप्यूटर नेटवर्क्स के एक नेटवर्क को बोलते हैं, और ये कंप्यूटर नेटवर्क्स वर्ल्ड वाइड का मतलब पूरी दुनिया में जो कंप्यूटर नेटवर्क्स अवेलेबल हैं उनका जो एक नेटवर्क है उसको इंटरनेट बोलते हैं। The compu the internet is the network of computer networks world wide, ठीक है। ये डेफिनेशन भी लिख लोगे और जो मैंने आपको अभी हाईलाइट की हैं चीज़ें वो भी आप लिख लोगे। उसके बाद आप लिखोगे यूजेस ऑफ उसके बाद आप एक हेडिंग दोगे यूजेस ऑफ इंटरनेट, तो वो आपने ये सारा का सारा लिख लेना जो आपको ऑलरेडी बताया है। Uses of internet, there is no limit to what to do, मतलब common uses of internet number one आप लिख देना यहाँ पर, ये सर्च इंफॉर्मेशन, सेकंड एंटरटेनमेंट, तीसरा email and chatting, fourth social networking. और ये सारा सारा लिखना है क्योंकि ये ज़्यादा नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये आपको पूरा ही कवर करना है क्योंकि अगर आपको इसको एक्सप्लेन करना है। फिर नेक्स्ट पॉइंट शॉपिंग का आ जाएगा, ऑनलाइन बुकिंग का आ जाएगा, ऑनलाइन लर्निंग नेक्स्ट आ जाएगा और फिर ऑनलाइन बैंकिंग लास्ट में आ जाएगा। तो this is all about your first answer, जो शॉर्ट आंसर मैंने आपको बताया है, what is internet and what are its uses, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही बेटा, और बाकी का सेशन का जितना भी पार्ट बचा है वो हम कल करेंगे। ओके बेटा।